Hey guys, welcome back to Techno Khima, this is Khema Anand. दोस्तों आज फिर से एक ज़बरदस्त gaming pc के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो आज का जो gaming pc है ये होने वाला है, जैसा कि आपने थंबनेल से देख लिया होगा, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड के अप्रोक्स ये होने वाला है। तो ये एक ऐसा पीसी है जो कि लेटेस्ट जेन का सीपीयू जहाँ पर हमने यूज किया हुआ है। तो ये एक परफॉर्मेंस ओरिएंटेड पीसी है जिसको परफॉर्मेंस के लिए, वर्क के लिए बनाया गया है, साथ ही साथ इसमें गेमिंग भी किया जाएगा। तो ये जो पीसी है दोस्तों, ये लेटेस्ट जेन का जो पीसी है ये बना है Nehru Place में, एसएस इन्फोटेक में, जो कि वहाँ की काफ़ी पुरानी शॉप है। लेकिन हाँ, इनके वीडियोज़ अभी काफ़ी कम आते थे, लेकिन अब इनके वीडियोज़ काफ़ी आया करेंगे। तो बात करते हैं इस gaming pc के बारे में, और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो बात करते हैं यहाँ पर जो पीसी है, इसका बजट मैंने आपको बता दिया वन लाख ट्वेंटी वन थाउजेंड के अप्रोक्स में इसका बजट है। तो यहाँ पर जो सीपीयू हमने यूज़ किया हुआ है वो है फोर्टीन जेन का इंटेल आई फाइव फोर्टीन फाइव हंड्रेड। तो ये एक इंटीग्रेटेड जीपीयू वाला प्रोसेसर है जो कि काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस आपको दे देता है और लेटेस्ट जनरेशन का है। और इसकी अगर मैं आपको खासियत बताऊं तो इसमें आपको मिल जाते हैं ट्वेंटी थ्रेड्स और फोर्टीन कोर आपको इसमें मिल जाते हैं। तो ये एक high core high thread CPU है जहाँ पर आपको एफिशिएंट कोर और परफॉर्मेंस कोर अलग-अलग मिल जाते हैं। साथ ही साथ आपको यहाँ पर फाइव गीगाहर्ट्ज़ का मैक्स बूस्ट भी मिलता है और ये सीपीयू 192 जीबी तक का मेमोरी को सपोर्ट करता है, लेटेस्ट जेन का है, तो इसे यहाँ पर यूज किया गया है। और हाँ, इसकी जगह पर फोर्टीन फोर हंड्रेड एफ भी लिया जा सकता था जिसका प्राइस भी थोड़ा सा कम रहता, लेकिन ये कस्टमर की चॉइस थी और उनको ऐसा चाहिए था कि इनकेस कभी जीपीयू ख़राब भी हो जाए तो उनका काम थोड़ा बहुत चलता रहे, साथ ही साथ उनको सीपीयू भी पावरफुल चाहिए था, इसलिए यहाँ पर इसको चूज किया गया है। और अगर मैं आपको इसकी प्राइस बताऊं तो Nehru Place में इसका प्राइस आपको मिल जाता है ट्वेंटी टू थाउजेंड एट हंड्रेड का, तो ये इसका करंट प्राइस है। अब बात करते हैं नेक्स्ट कंपोनेंट। अब जबकि हमारा सीपीयू यहाँ पर काफ़ी पावरफुल और लेटेस्ट जेन का है, तो उसको कूल रखने के लिए हमें यहाँ पर एक अच्छे कूलर की ज़रूरत है। तो हमने यहाँ पर गैलेक्स की तरफ से आने वाले 240 हाइड्रो ARGB power cooler यहाँ पर हमने यूज किया हुआ है। तो ये काफ़ी अच्छा सा कूलर है। आपको 240 एम एम का रेडिएटर मिल जाता है और जिसमें दो फैन लगे हुए हैं 120 एम एम के, काफ़ी खूबसूरत दिखता है जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और इसमें इसका जो सीपीयू माउंट है वहाँ पर आपको डिस्प्ले भी मिल जाता है जिसे आप कस्टमाइज़ नहीं कर सकते, लेकिन वहाँ पर आपको गैलेक्स का लोगो मिलता है अलग-अलग डिज़ाइन में, थ्री डी डिज़ाइन में, तो आपके पीसी के लुक को ये बढ़ा देता है। तो इसका अगर मैं आपको Nehru Place का प्राइस बताऊँ तो ये मिल जाता है आपको 5300 में। अब बात करते हैं नेक्स्ट कंपोनेंट के बारे में। तो जो नेक्स्ट कंपोनेंट है वो है यहाँ पर मदरबोर्ड। तो इस सीपीयू को हमने यहाँ पर मदरबोर्ड के साथ पेयर किया है। वो मदरबोर्ड है गीगाबाइट की तरफ से आने वाला B seven sixty M D S three H. एक काफ़ी अच्छा बोर्ड है जो कि मिड बजट का बोर्ड है और काफ़ी अच्छे फीचर्स के साथ आपको मिल जाता है। तो ये यहाँ पर जेन फोर एन वी एम ई को सपोर्ट करता है, दो स्लॉट्स आपको मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको फोर रैम स्लॉट्स मिल जाते हैं और ये बोर्ड भी वन नाइन्टी टू जी बी तक का मेमोरी को सपोर्ट करता है डी डी आर फाइव वाला। तो आप यहाँ पर अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से जितना चाहो उतना रैम लगा सकते हैं। तो इसके अलावा यहाँ पर आपको फास्ट लैन भी मिल जाता है, 2.5 जी बी पी एस वाला लैन आपको यहाँ पर मिल जाता है। साथ ही साथ इसका जो पावर सेक्शन है जिसे वी आर एम सेक्शन कहा जाता है, वोल्टेज रेगुलेटेड मॉड्यूल, तो इस सेक्शन वी आर एम सेक्शन भी इसमें आपको काफ़ी सॉलिड मिल जाता है। तो आपके सी पी यू को ये परफेक्टली हैंडल कर पाएगा। और इसका मैं अगर आपको Nehru Place का प्राइस बताऊं तो ये आपको मिल जाता है 14,700 में और इसकी वारंटी आपको मिलती है थ्री इयर्स की ऑफिशियल गीगाबाइट की तरफ से, तो कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। इसके बाद यहाँ पर हमने जो कंपोनेंट लगाया है वो है रैम। तो रैम की बात करें तो यहाँ पर भी हमने सिक्सटी फोर जी बी का मैसिव रैम लगाया हुआ है और वो इसलिए लगाया हुआ है क्योंकि ये मैंने आपको पहले ही बताया था, एक परफॉर्मेंस ओरिएंटेड पीसी है, तो कस्टमर की रिक्वायरमेंट थी कि उनको सिक्सटी फोर जी बी रैम चाहिए। तो यहाँ पर कोर्सेयर वेंजेंस की तरफ से D D R five fifty two hundred megahertz वाला दो स्टिक्स लगाए गए हैं थर्टी टू जी बी ईच, और रैम की प्राइस है थर्टी टू जी बी का एट थाउजेंड थ्री हंड्रेड और दोनों को मिला के सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। तो ये रैम यहाँ पर यूज़ किया गया है, one of the best brand माना जाता है कोर्सेयर उसकी तरफ से, और सिक्सटी फोर जी बी जो कि इनफ रहने वाला है। वैसे आप gaming pc के लिए थर्टी टू जी बी के साथ भी जा सकते हैं, लेकिन ये यूज़र की खास रिक्वायरमेंट थी। इसके बाद यहाँ पर हम बात करते हैं एस एस डी की, जो कि आज के टाइम पे हर पीसी पे मस्ट होता है, वो भी एन वी एम ई। तो यहाँ पर हमने N V M E M dot two use किया हुआ है, आरूस की तरफ से आने वाला फाइव थाउजेंड ई, जो कि एक फाइव हंड्रेड जी बी का यहाँ पर यूज़ किया गया है। और इसका अगर मैं आपको रीड स्पीड बताऊं तो आपको फाइव थाउजेंड एम बी एस की रीड स्पीड मिलती है और थर्टी एट हंड्रेड एम बी एस के राइट स्पीड आपको मिल जाती है। तो जेन फोर का एस एस डी है, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस आपके पीसी को दे देता है। जहां पर इस एस एस डी को यूज किया जाएगा सभी तरीके के सॉफ्टवेयर और ऑपरेटिंग सिस्टम को इंस्टॉल करने के लिए।
इसके साथ ही यहाँ पर ये एक वर्क पीसी है तो ऑब्वियसली 500 हंड्रेड जी बी इनफ नहीं रहने वाला है। तो यहाँ पर एक हार्ड डिस्क भी लगाया गया है, वो भी मैसिव फोर टेराबाइट का, चार हज़ार गीगाबाइट जिसे कहते हैं। तो चार हज़ार गीगाबाइट यानी कि फोर टी बी का यहाँ पर वेस्टर्न डिजिटल की तरफ से W D blue hard disk use किया गया है, जिसका Nehru Place में अगर मैं आपको प्राइस बताऊं तो 9600 में ये आपको मिल जाता है। तो एक वर्क पीसी में स्टोरेज की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है। अगर आप ग्राफिक डिज़ाइनिंग करोगे तो आपको बहुत सारे फ़ोटो फाइल सेव करने होते हैं, अगर आप वीडियो एडिटिंग करोगे तो आपको बहुत सारे वीडियोज सेव करने होते हैं। तो इस वजह से ये वर्क पीसी है, इसीलिए यहाँ पर फोर टी बी का हार्ड डिस्क लगाया गया है। तो इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट कंपोनेंट के बारे में। किसी भी gaming pc का one of the most important component होता है graphic card. तो यहाँ पर जो graphic card हमने यूज़ किया हुआ है वो है थर्टी सिक्सटी। हाँ बिल्कुल ये लेटेस्ट जेन का नहीं है, लेकिन आज भी लोग इसको चूज करते हैं। वो क्यों करते हैं वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर थर्टी सिक्सटी में आपको मिलता है ट्वेल्व जी बी का वी रैम और फोर्टी सिक्सटी में मिलता है सिर्फ एट जी बी। तो जिनको ज़्यादा वी रैम चाहिए तो वो आज भी थर्टी सिक्सटी पे जाते हैं। उसके अलावा जिनको ज़्यादा कूड़ा कोर चाहिए होते हैं, थर्टी सिक्सटी में आपको मिलता है thirty five hundred eighty four CUDA core, जो कि एक graphic card के लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होता है। वहीं फोर्टी सिक्सटी में आपको मिलता है अराउंड थ्री थाउजेंड के। तो इसलिए आज भी जो परफॉर्मेंस ओरिएंटेड लोग हैं, जिनको परफॉर्मेंस के लिए graphic card चाहिए होता है, वो आज भी थर्टी सिक्सटी को प्रेफर करते हैं। एक रीज़न और है, वो है कि अगर आप फोर्टी सिक्सटी के सिक्सटीन जी बी वर्जन में जाते हैं तो वो काफ़ी कॉस्टली पड़ता है। नॉर्मली फोर्टी सिक्सटी का सिक्सटीन जी बी वाला मार्केट में लोग परचेज ही नहीं करते, मिल ही नहीं रहा है। तो उसकी जगह पे लोग फोर्टी सिक्सटी टी आई को प्रेफर करते हैं सिक्सटीन जी बी के साथ जो आता है, लेकिन उसका कॉस्ट चला जाता है थर्टी एट थाउजेंड के आसपास, फोर्टी थाउजेंड के आसपास। तो यहाँ पर पूरा आपका पंद्रह हज़ार का डिफरेंस पड़ता है, क्योंकि इस graphic card का price Gigabyte thirty sixty Win four O C, इसका प्राइस यहाँ पर मिलता है आपको twenty five thousand five hundred, क्योंकि काफ़ी अच्छा graphic card है और आज भी हॉट सेलिंग graphic card है, जो कि आपके सारे काम परफेक्टली करा देगा। आप चाहे आपको गेमिंग करनी हो, सारे triple A title game ten eighty P ultra setting में आप प्ले कर पाओगे। साथ ही साथ आप टू के लेवल पे भी अच्छी गेमिंग कर पाओगे। और अगर आपको एडिटिंग करना है तो आप टू के फोर के तक की भी एडिटिंग इसमें आप अच्छी तरीके से कर पाओगे। और अगर आपको गेमिंग फोर के में भी ट्राई करना है तो थोड़ा बहुत आप ट्राई कर पाओगे, कुछ एक गेम आप, आप फोर के में भी प्ले कर पाओगे। तो one of the best selling card ये अपने टाइम का था और आज भी ये काफ़ी सेल होता है। तो ये कार्ड यहाँ पर यूज़ किया गया है। तो इसको बजट और परफॉर्मेंस सारी चीज़ें देखने के बाद यहाँ पर कस्टमर ने इसे चूज किया हुआ है। अब बात करते हैं नेक्स्ट कंपोनेंट के बारे में। अब इतने सारे कंपोनेंट को पावर देने के लिए पावरफुल सीपीयू जिसका 60 वोल्ट पावर जिसको चाहिए होता है और यहाँ पर एक अच्छा सा graphic card, तो इन सब कंपोनेंट को पावर देने के लिए हमने यहाँ पर गीगाबाइट की तरफ से आने वाला 650 वोल्ट का पावर सप्लाई यूज़ किया हुआ है, 650B, जो कि एक ब्रोंज सर्टिफाइड पावर सप्लाई है, तो जो पूरे पीसी को हैंडल करने के लिए एनफ रहने वाला है। साथ ही साथ अगर मैं आपको इसका Nehru Place का प्राइस बताऊं तो इसका प्राइस है 4500। अब बात करते हैं नेक्स्ट कंपोनेंट, वो है कैबिनेट। तो यहाँ पर हमने सभी कंपोनेंट को जिस कैबिनेट पे फिट किया हुआ है वो है गैलेक्स की तरफ से Revolution zero six, one of the most selling cabinet है, बहुत ज़्यादा लोग इसको पसंद करते हैं। तो ये फोर प्री इंस्टॉल फैन के साथ आपको मिल जाता है और इसमें टू फोर्टी एम एम का रेडिएटर भी लग जाता है, ए आई ओ भी लग जाता है और काफ़ी अच्छा स्पेशियस कैबिनेट है। साथ ही साथ आपको यहाँ पर एस एम पी एस के लिए अलग से कैबिन भी मिल जाता है, तो जो आपका एस एम पी एस है वो फिट हो जाता है और हाइड हो जाता है। तो ये कैबिनेट यहाँ पर यूज़ किया गया है और इसका आज के टाइम का प्राइस अगर मैं आपको बताऊं तो thirty six hundred, thirty five, thirty six hundred के अराउंड में ये आपको मिल जाता है। इसके अलावा ये एक फुल सेटअप gaming pc है, एडिटिंग पीसी है। तो यहाँ पर जो मॉनिटर चूज किया गया है वो चूज किया गया है बेंक्यू जैसे one of the best brand. BenQ के मॉनिटर काफ़ी अच्छे होते हैं, इसके लाख लाख रुपए तक के मॉनिटर आते हैं। मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, वो आप यहाँ पर देख सकते हैं आई बटन पे। लाख रुपए के भी इसके मॉनिटर्स आते हैं। एडिटर्स के लिए one of the best monitor ये कंपनी बनाती है। तो बेंक्यू की तरफ से आने वाला G W twenty seven nine zero ये मॉनिटर यहाँ पर यूज़ किया गया है। और इस मॉनिटर की खासियत ये है कि सबसे पहले तो ये 27 इंच का मॉनिटर है और साथ ही साथ I P S भी आपको यहाँ पर मिल जाता है, फुल एच डी मॉनिटर है और 100 इंच का रिफ्रेश रेट आपको यहाँ पर मिलता है। क्योंकि ये पीसी गेमिंग के पर्पज़ से ना बना करके गेमिंग प्लस एडिटिंग परफॉर्मेंस के हिसाब से बनाया गया है, तो इस वजह से इन्होंने यहाँ पर जो रिफ्रेश रेट होता है उसकी बजाय इन्होंने साइज़ को यहाँ पर प्रेफरेंस दिया है। तो ये 27 इंच का है। अगर आप दूसरे मॉनिटर जाते हो गेमिंग वाले तो वो थोड़े स्लाइटली महंगे आते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा वैल्यू फॉर मनी मॉनिटर है और इसका प्राइस भी काफ़ी इम्प्रेसिव है। आज के टाइम पे ये Nehru Place में 11,500 में आपको मिल जाता है। तो ये वाला मॉनिटर यहाँ पर यूज किया गया है। तो यहाँ पर एक हेडफोन भी इंक्लूड किया गया है, कस्टमर ने परचेस किया है कॉस्मिक बाइट हेडफोन, जिसका प्राइस रहता है 2000 के अराउंड। तो ये ओवरऑल पीसी का जो बजट है वो हो जाता है one lakh twenty thousand nine hundred, approx one lakh twenty one thousand. तो इस तरीके का ये एक PC build हुआ है, परफॉर्मेंस ओरिएंटेड पीसी है। आपको ये पीसी कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, और आप ये भी बता सकते हो कि आपको किस तरीके का बिल्ड का वीडियो चाहिए।
अगर आपको इस तरीके का PC build करवाना है तो आप भी आ सकते हैं हमारे पास Nehru Place में, जहाँ पर आपको बेस्ट प्राइस में बेस्ट कॉन्फ़िगरेशन वाले पीसी मिल जाएंगे। तो इस पीसी को परचेज करने के लिए आप आ सकते हैं S S Infotech Nehru Place में, बजाज हाउस थर्ड फ्लोर में। वहाँ पर आप आ सकते हैं और आपको इस तरीके के सभी पीसी मिल जाएंगे। साथ साथ अगर आप अपने घर बैठे मंगवाना चाहते हैं तो भी आप जो फ़ोन नंबर यहाँ पर आपको दिख रहा है उस पर आप कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं और आप अपने घर बैठे पीसी डिलीवर करवा सकते हैं। सो I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा। डिस्क्रिप्शन में भी आपको सारा डिटेल मिल जाएगा, व्हाट्सएप का लिंक मिल जाएगा जहाँ से आप डायरेक्टली व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। So thank you for watching, bye bye.